दोस्तों आज से लगभग दो साल पहले मैंने अपने चैनल पे एक वीडियो अपलोड किया था और उस वीडियो के अंदर मैंने आपको बताया था कि अगर आपके पास Realme का कोई भी फ़ोन है तब आप अपने Realme के फ़ोन के फ़ॉन्ट को किस तरह से चेंज कर सकते हैं, वो भी बिना रूट किए हुए। एंड दोस्तों उस वीडियो के ऊपर लगभग पंद्रह लाख से भी ज़्यादा व्यूज़ आ चुके हैं। एंड दोस्तों वो वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद किया जा रहा है। बट दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जब मैंने उस वीडियो को बनाया था तब दोस्तों हमें Realme के फ़ोन्स के अंदर जो सॉफ्टवेयर मिलता था वो कलर ओएस का सॉफ्टवेयर मिलता था। वेल दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके पास Realme का कोई भी फ़ोन है और आपके Realme के फ़ोन के अंदर Realme UI का कोई भी अगर वर्जन है तब आप किस तरह से अपने Realme के फ़ोन के फ़ॉन्ट को चेंज कर सकते हैं। इसी वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सब कुछ समझाने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं और हम चलते हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पे। सो फाइनली गाइज हम अपने मोबाइल की स्क्रीन पे आ चुके हैं। अब दोस्तों मैं आपको कुछ ऐसे स्टेप बताने वाला हूं जिन्हें फॉलो करके आप अपने Realme के किसी भी फ़ोन के अंदर उसके फ़ॉन्ट को चेंज कर सकते हैं। फिलहाल मेरे पास जो ये फ़ोन है ये Realme X50 Pro है, तो अभी मैं इसके अंदर आपको ट्यूटोरियल देने वाला हूं। बट आपके पास कोई भी Realme का फ़ोन हो तो आप same to same step follow कर सकते हैं। और हाँ, इस वीडियो को स्किप बिल्कुल भी मत करना क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैं आपको काफ़ी सारे स्टेप बताने वाला हूं और अगर आप इन सभी स्टेप को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करते हैं तभी आप अपने Realme के फ़ोन के अंदर अपने फ़ोन के फ़ॉन्ट को चेंज कर सकते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं हम पहले स्टेप की। तो दोस्तों पहले स्टेप में आपको Z Font 3 नाम की एप्लीकेशन को अपने फ़ोन के अंदर इंस्टॉल करना है और इस एप्लीकेशन का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा। अब नेक्स्ट स्टेप में आपको इसे ओपन करना है। एंड जैसे दोस्तों आप इस एप्लीकेशन को ओपन करते हैं तो यहाँ आपको काफ़ी सारे फॉन्ट दिखाई देंगे। आप इनमें से किसी भी एक फॉन्ट को चूज़ कर सकते हैं। चलिए दोस्तों मैं यहाँ से किसी एक फॉन्ट को चूज़ कर लेता हूँ। एंड दोस्तों अब आपको इस फॉन्ट को डाउनलोड कर लेना है। एंड जैसे दोस्तों आप इस फॉन्ट को डाउनलोड करते हैं तो सिंपली यहाँ आपको अप्लाई का ऑप्शन दिखाई देगा। अब आपको इसको सेलेक्ट करना है। एंड उसके बाद दोस्तों यहाँ आपको तीन ऑप्शन दिखाई देंगे, जिसमें कि दोस्तों आपको Support डाई कैरेक्टर का जो ऑप्शन है इसको सेलेक्ट करना है। एंड उसके बाद दोस्तों यहाँ आपको बॉटम में तीन ऑप्शन और दिखाई देंगे। सिंपली आपको इंस्टॉल पे क्लिक करना है एंड इस फॉन्ट को आपको अपने फ़ोन के अंदर इंस्टॉल कर लेना है। एंड उसके बाद दोस्तों अब आपको अपने फ़ोन की होम स्क्रीन पे आ जाना है। अब दोस्तों आपको अपने फ़ोन की सेटिंग्स में जाना है और सेटिंग्स में जाने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है और स्क्रॉल करने के बाद यहाँ आपको लैंग्वेज एंड रीजन का जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है सिंपली आपको इसे सेलेक्ट करना है। एंड उसके बाद दोस्तों यहाँ आपको एक रीजन का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको इसको सेलेक्ट करना है। एंड उसके बाद दोस्तों यहाँ आपको म्यांमार नाम की कंट्री को सेलेक्ट करना है। जैसा कि अभी आप देखें मुझे म्यांमार की कंट्री जो है सेकंड नंबर पर शो हो रही है, आपको इसे फाइंड करना है और इसको सेलेक्ट कर लेना है। एंड जैसे दोस्तों आप म्यांमार की कंट्री को सेलेक्ट करते हैं तो आपके फ़ोन का जो टाइम है वो चेंज हो जाएगा, जैसा कि अभी आप देख रहे हैं। खैर मैं वीडियो के लास्ट में आपको ये भी बताऊंगा कि आप टाइम को किस तरह से चेंज कर सकते हैं, यानी सही कर सकते हैं। अब आपको बैक आना है। एंड दोस्तों बैक आने के बाद आपको अपने फ़ोन के डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करना है एंड उसके बाद नीचे आपको स्क्रॉल करना है। एंड जैसे दोस्तों आप नीचे स्क्रॉल करते हैं तो स्क्रॉल करने के बाद यहाँ आपको Support डाई कैरेक्टर का एक ऑप्शन दिखाई देगा जो कि आज से पहले आपने नहीं देखा होगा। अब आपको सिंपली करना क्या है, इसको एनेबल करना है। एंड जैसे दोस्तों आप इसको एनेबल करते हैं तो एनेबल करने के बाद अभी आप देखें आपके फ़ोन का जो फ़ॉन्ट है वो चेंज हो जाएगा। एंड जैसा कि दोस्तों अभी आप देख भी रहे हैं मेरे फ़ोन का जो फ़ॉन्ट है वो भी चेंज हो चुका है और ये प्रॉपरली काफ़ी अच्छे से वर्क कर रहा है। अब दोस्तों आपको फिर से फ़ॉन्ट को चेंज करना है तो फिर से आपको जेड फॉन्ट एप्लीकेशन को सेलेक्ट करना है और यहाँ से आप किसी भी फ़ॉन्ट को चूज़ कर लीजिए। चलिए दोस्तों इस बार मैं इस वाले फ़ॉन्ट को अपने फ़ोन के अंदर डाउनलोड करता हूँ और इसे अप्लाई करने की कोशिश करता हूँ। तो चलिए हम इस पर अप्लाई पर क्लिक करते हैं एंड उसके बाद हम सेकंड ऑप्शन को चूज़ करते हैं और इस फ़ॉन्ट को भी हम अपने फ़ोन के अंदर इंस्टॉल कर लेते हैं। तो दोस्तों अभी हमने इस फ़ॉन्ट को अपने फ़ोन के अंदर इंस्टॉल कर लिया है। और अब हम फिर से अपने फ़ोन की सेटिंग्स में चलते हैं और उसके बाद अभी आपको सिर्फ डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस को सेलेक्ट करना है और उसके बाद जो सपोर्ट डाई कैरेक्टर का ये फीचर्स है, ऑप्शन है, इसको डिसेबल करना है यानी ऑफ करना है। और उसके बाद अभी आपके फ़ोन का जो फ़ॉन्ट है वो पहले की तरह नॉर्मल हो जाएगा। अब आपको फिर से इसको एनेबल करना है। एंड जैसे ही दोस्तों आप इसको एनेबल करते हैं तो अभी आपने जो लेटेस्ट फ़ॉन्ट अपने फ़ोन के अंदर डाउनलोड किया था और इंस्टॉल किया था वो आपके फ़ोन के ऊपर अप्लाई हो गया है। चलिए दोस्तों अभी मैं एक बार आपको अपने फ़ोन के अंदर डार्क मोड लगा के दिखाता हूँ। तो जैसा कि दोस्तों अभी आप देखें डार्क मोड लगाने के बाद अभी आपके फ़ोन का जो फ़ॉन्ट है वो आपको कुछ इस तरह दिखाई देगा और ये सच में बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने फ़ोन के अंदर काफ़ी ईजिली किसी भी फ़ॉन्ट को अप्लाई कर सकते हैं और जेड फॉन्ट एप्लीकेशन के अंदर आपको काफ़ी सारे फ़ॉन्ट मिल जाएंगे जिन्हें आप अपने फ़ोन के अंदर इंस्टॉल कर सकते हैं और उन्हें यूज़ कर सकते हैं। एंड दोस्तों फाइनली अब बात करते हैं कि अगर आपके फ़ोन का टाइम अगर ख़राब हो गया है तो आप उसको किस तरह से सही कर सकते हैं। तो दोस्तों इसके लिए हम चलते हैं हमारे फ़ोन की सेटिंग्स के अंदर और सेटिंग्स में आपको एडिशनल सेटिंग को सेलेक्ट करना है और उसके बाद यहाँ आपको डेट एंड टाइम का ऑप्शन दिया गया है, सिंपली आपको इसको सेलेक्ट करना है। एंड उसके बाद जो नेटवर्क प्रोवाइडेड टाइम का ऑप्शन है इसको डिसेबल करना है और इसको डिसेबल करने के बाद यहाँ सेट टाइम को क्लिक करना है। एंड सेट टाइम पर क्लिक करने के बाद आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से जो भी करेक्ट टाइम है आप इसको यहाँ सेट कर दीजिए। और दोस्तों टाइम सेट करने के बाद अभी आपके फ़ोन का जो टाइम है वो ऑटोमेटिकली सेव हो जाएगा। जैसा कि अभी आप देखें फिलहाल मेरे फ़ोन का जो टाइम है वो दस बज के अड़तीस मिनट हो गया है। तो दोस्तों इस तरह से आप टाइम की प्रॉब्लम को भी काफ़ी ईजिली सही कर सकते हैं। एंड दोस्तों अगर आप अपने फ़ोन के फ़ॉन्ट को फिर से रिस्टोर करना चाहते हैं, यानी कि आप पुराने वाले फ़ॉन्ट पे आना चाहते हैं, तो सिंपली आपको डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस के अंदर आके आपको सिंपली सपोर्ट डाई कैरेक्टर के ऑप्शन को डिसेबल करना है और इससे आपके फ़ोन का जो डिफ़ॉल्ट फ़ॉन्ट है वो सेट हो जाएगा ऑटोमेटिकली। तो जैसा कि दोस्तों अभी आपने देखा कि मैंने किस तरह से काफ़ी ईजिली अपने रियलमी के फ़ोन के फ़ॉन्ट को चेंज कर दिया। तो आप भी इन सभी स्टेप को फॉलो करके अपने रियलमी के फ़ोन के फ़ॉन्ट को ईजिली चेंज कर सकते हैं। और दोस्तों अभी मैंने जो वीडियो के अंदर आपको फ़ोन दिखाया था, जैसा कि मैंने आपको बताया कि मेरे पास Realme X50 Pro है, तो दोस्तों अभी मेरे फ़ोन के अंदर Realme UI का ही सॉफ्टवेयर है, जैसा कि अभी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। और मैंने आपको Realme UI के अंदर किस तरह से हम फ़ॉन्ट चेंज कर सकते हैं वो करके दिखाया। वेल दोस्तों अभी आप मुझे कमेंट करके बताइए कि क्या आपके फ़ोन के अंदर ये ट्रिक वर्क कर रही है या नहीं कर रही है। अगर आपके फ़ोन के अंदर ये ट्रिक वर्क नहीं करती है तब दोस्तों आप अपने फ़ोन का मॉडल नंबर मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं ताकि मैं आपके फ़ोन के लिए कोई ना कोई ट्रिक देख सकूं। तो खैर दोस्तों फिलहाल इस वीडियो के अंदर सिर्फ इतना ही था और मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए फिलहाल इस वीडियो को फिनिश करते हैं और मिलते हैं ठीक इसी तरह की एक और न्यू वीडियो के साथ।